रूद्र प्रयाग जन्पत के प्रभारी मंदरी सौरफ बहुकुडा की अद्धक्षता में जिला कार्याली सबागार में जिला योशना समिती की बैठक आयोजित की गई जिसमें वर्ष 2022-23 के लिए विभिन विभागो ने संचालित विकास योशनाओ के लिए 42 करोड 68 लाग की धनराशी का परिवय अनुमोदित किया साथी बैठक में उन्होंने उपस्थित जनप्रती निधियों और जिलास्तरी अधिकारियों से कहा कि सभी अधिकारियों को ये निर्देश दिये हैं कि जो भी प्रस्ताव तैयार किये जाते हैं, उनको सभी जनप्रती निधियों के सहमती से विकास योशनाओ का खाका तैयार किया जाए। इसमें किसी भी प्रकार की कोई समवाध हींता नहीं होनी चाहिए। रूत्र प्रयाक से सत्यपाल नीकी की रिपोर्ट